आज हम बनाएँगे लस्सी। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन बड़े चम्मच चने का सत्तू लिया है। तो जिस हिसाब से जितने गिलास आपको लस्सी बनाना है, उस हिसाब से आप सत्तू ले सकते हैं। तो तीन बड़े चम्मच मैंने लिया है। अब इसमें मैं लूँगी दो गिलास पानी। तो इसमें हम ठंडा पानी डाल देंगे। आप चाहे तो नॉर्मल या ठंडे पानी में जैसे भी हो बना सकते हैं। एक प्याज मैंने बारीक कट कर लिया, इसको भी डाल देंगे। एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और सादा नमक डालेंगे और आधा मैंने नींबू लिया है, इसको भी निचोड़ देंगे। और यहाँ पे एक मैंने हरी मिर्च बारीक कट कर लिया है, इसको भी डाल देंगे। और एक और चीज़ इसमें हम डालेंगे जो कि टेस्ट के साथ साथ बहुत सारे फ़ायदे भी देता है, तो हम उसको भी मिलाएँगे। तो पहले हम सत्तू और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो लगातार चलाते हुए, वैसे तो इसकी लस्सी बहुत जल्दी फटाफट बन जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने पुदीना और एक हरी मिर्च और लहसुन इसको पीस लिया है, तो इसमें हम मिला लेंगे। तो ये बहुत ज़्यादा टेस्ट देगा, लेकिन इसके फ़ायदे भी बहुत अनेक हैं। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि गर्मियों में सत्तू पीने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। सत्तू के लगातार सेवन से शरीर को ठंडक मिलती है, भूख कम लगती है। जो लोग अपना वेट कम करना चाहते हैं वो लगातार सत्तू के लस्सी का सेवन करें, इससे भूख कम लगेगी तो उससे आपका वज़न भी कंट्रोल में रहेगा और इससे लीवर भी मजबूत होता है और लगातार सेवन से मोटापा भी कम होता है। तो I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो। Thanks for watching. Bye bye.